नमस्कार, गुड मॉर्निंग सिटी सेंटर में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुनीता हंसराज और आप देख रहे हैं NDTV Rajasthan. बुलेटिन की शुरुआत कर लेते हैं अहम खबर के साथ। राजस्थान लोक सेवा आयोग सहायक आचार्य पुस्तकालय अध्यक्ष और शारीरिक प्रशिक्षण अनुदेशक परीक्षा आज आयोजित कर रहा है। इसके तहत राजस्थान का सामान्य ज्ञान प्रश्न पत्र की परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। परीक्षा अजमेर, भरतपुर, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, कोटा और उदयपुर जिला मुख्यालयों पर दोपहर बारह से दो बजे तक आयोजित की जाएगी। वहीं परीक्षा को सफल बनाने के लिए अजमेर पुलिस लाइन सभागार में परीक्षा केंद्रों पर तैनात होने वाले पुलिस जाब्ते को आला अधिकारियों ने निर्देश दिया है। अजमेर आईजी, कलेक्टर और एसपी ने सभी परीक्षा केंद्रों पर ड्यूटी को अंजाम देने वाले पुलिसकर्मियों को सुरक्षा को लेकर निर्देश दिए हैं। अधिकारियों ने अभ्यर्थियों की जांच करने के लिए निर्देश दिए। साथ ही परीक्षा केंद्रों तक प्रश्न पत्र सुरक्षित पहुंचने के संबंध में पुलिस अधिकारियों को निर्देश दिए गए। उधर अभ्यर्थियों को परीक्षा के एक घंटे पहले पहुंचने का आदेश दिया गया है। अजमेर आईजी ने बताया कि अभ्यर्थियों को परीक्षा शुरू होने के नियत समय से एक घंटे पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना है। अभ्यर्थी मूल आधार कार्ड लेकर परीक्षा केंद्र पर हाजिर रहे। आधार कार्ड नहीं होने की स्थिति में अन्य मूल फोटो युक्त पहचान पत्र जैसे मतदाता पहचान पत्र, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस आने का आदेश दिया गया है। वहीं मूल फोटो युक्त पहचान पत्र के अभाव में परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। वहीं अभ्यर्थी को किसी दलाल के बहकावे में नहीं आने की हिदायत भी दी गई है। अगर कोई परीक्षा में पास कराने के नाम पर रिश्वत की मांग या अन्य कोई झांसा देता है तो प्रमाण सहित मामले की सूचना जांच एजेंसी और आयोग कंट्रोल रूम से करने की अपील की गई है। शिकायत दर्ज कराने के लिए आयोग ने नंबर जारी भी किया है। परीक्षा में अनुचित साधन का इस्तेमाल करने पर 2022 अधिनियम के तहत आजीवन कारावास, 10 करोड़ तक के जुर्माने और चल अचल संपत्ति कुर्क कर जब्त करने की कार्रवाई की जाएगी। आरपीएससी परीक्षा को लेकर प्रशासन ने सर्दी को देखते हुए अभ्यर्थियों को गर्म कपड़े पहनकर आने की परमिशन दी है, पर शॉल, विंटर कैप और मफलर पहनकर आने वाले अभ्यर्थियों को प्रवेश की परमिशन नहीं होगी। जूते, मोजे, स्वेटर, जैकेट इत्यादि गर्म कपड़े अभ्यर्थी पहनकर आ सकते हैं। तो आरपीएससी की परीक्षा और सबसे खास चीज ये कि इंटरनेट सेवाएं इस परीक्षा का जो समय है 11 से लेकर दोपहर 2 बजे तक बाधित रहेंगी, क्योंकि 12 से 2 बजे तक ये परीक्षा है। परीक्षा केंद्र के एक कक्ष में 24 अभ्यर्थी ही बैठेंगे। ये कुछ खास चीज है। सभी 24 अभ्यर्थियों के सील्ड प्रश्न पत्र पैकेट के एक पैकेट में आएंगे। परीक्षा केंद्र पर एक ट्रंक में प्रश्न पत्र पहुंचाए जाएंगे और तैयारियों को लेकर ट्रंक को खोलने का एक इलेक्ट्रिक कोड होगा, जिसे केवल अधीक्षक ही कीपैड मोबाइल रखने की इजाजत होगी।
देखिए, कल जो परीक्षा आयोजित की जा रही है आरपीएससी के द्वारा, उसके लिए बहुत वृहद स्तर पे इंतज़ाम प्रशासन और पुलिस की तरफ से किए जा रहे हैं। पहला तो परीक्षार्थियों को कोई दिक्कत ना हो पहुंचने में। दूसरा, हमारी तरफ से जो चेकिंग होती है नकल रोकने की दृष्टि से, अनुचित साधनों को अपनाने की दृष्टि से, उस उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो हमारे प्रशासन की तरफ से, पुलिस की तरफ से, शिक्षा विभाग की तरफ से, अलग-अलग एजेंसीज की तरफ से जो भी टीम्स अपने ड्यूटी पे रहेंगी, उन सब की डिटेल में ब्रीफिंग की जा रही है ताकि जो ये परीक्षा है ये सफलतापूर्वक संपन्न हो और इसमें किसी प्रकार की दिक्कत कहीं पे ना आए।
वहीं परीक्षा को लेकर आरपीएससी की तैयारी तीन लेयर में सील्ड होंगे प्रश्न पत्र और प्रश्न पत्र के परिवहन की वीडियो जो है वो रिकॉर्डिंग स्ट्रांग रूम में प्रश्न पत्र आयोग तक भेजे जाने तक सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में रहेंगे और निगरानी के लिए नोडल अधिकारी के रूप में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक भी नियुक्त किए गए हैं। परीक्षा केंद्र के एक कक्ष में चौबीस अभ्यर्थी ही बैठेंगे, इस तरह की तैयारी है और सभी चौबीस अभ्यर्थी के सील्ड प्रश्न पत्र के पैकेट एक अन्य पैकेट से सील्ड होंगे। परीक्षा केंद्र पर एक ट्रक में सील प्रश्न पत्र पहुंचाए जाएंगे और ट्रक को खोलने का एक इलेक्ट्रॉनिक कोड होगा। केवल केंद्र अधीक्षक ही कीपैड मोबाइल रख सकता है, उन्हें इजाजत होगी। परीक्षा केंद्र पर एक घंटे पहले पहुंचेंगे अभ्यर्थी और परीक्षा शुरू होने से एक घंटे पहले तक ही अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में प्रवेश की इजाजत दी जाएगी। एक घंटे पहले नहीं आने पर किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश की इजाजत नहीं होगी। प्रवेश पत्र के आधार पर अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश की इजाजत, आवेदन पत्र, फोटो पहचान पत्र के मिलान की वीडियोग्राफी, परीक्षा के दौरान फ्लाइंग स्क्वाड केंद्रों का करेंगे निरीक्षण। वहीं आरपीएससी की परीक्षा को लेकर पुलिस मुस्तैद है। परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थियों की मेटल डिटेक्टर से जांच की गई। अजमेर राजकीय महात्मा गांधी उच्च माध्यमिक विद्यालय परीक्षा केंद्र पर अभ्यर्थियों की कड़ी चेकिंग के बाद प्रवेश की इजाजत दी जा रही है। चेकिंग के दौरान गर्म कपड़ों के अलावा स्मार्ट वॉच, कान की लौंग, हाथ में पहना धागा उतरवाया गया। और आरपीएससी परीक्षाओं को देखते हुए अजमेर में भी इंटरनेट सेवा बंद रखने का निर्णय लिया गया है। कई और जिलों में भी इंटरनेट सेवाएं बंद रखने का फैसला किया गया है। संभागीय आयुक्त डॉक्टर भारती दीक्षित ने बताया कि दोपहर ग्यारह से माफ कीजिएगा सुबह ग्यारह से दोपहर दो बजे तक इंटरनेट सेवाएं जो है वो बाधित रहेंगी। इस दौरान two G, three G, four G, five G internet सेवा, bulk SMS, MMS, WhatsApp, Facebook, Twitter समेत सोशल मीडिया सेवाएं जो है वो अस्थायी रूप से निलंबित रहेंगी। वॉइस कॉल, ब्रॉडबैंड और लीज लाइन डेटा की सुविधा इससे प्रभावित रहेगी।
तो आज राजस्थान लोक सेवा आयोग की परीक्षा के मद्देनजर इंटरनेट सेवा प्रभावित रहेगी। अजमेर संभागीय आयुक्त ने बताया कि राजस्थान लोक सेवा आयोग की सहायक आचार्य पुस्तकालय अध्यक्ष और शारीरिक प्रशिक्षण अनुदेशक परीक्षा के मद्देनजर नेट बंद का फैसला लिया गया है और अजमेर में सुबह 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक इंटरनेट बंद रहेगा। इस दौरान 2G, 3G, 4G internet सेवाएं, bulk SMS, MMS, WhatsApp, Facebook, Twitter और बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो अस्थायी रूप से सस्पेंड रहेंगे, उन पर उनका यूज नहीं किया जा सकेगा, इंटरनेट नहीं होगा। वॉइस कॉल, ब्रॉडबैंड और लीज लाइन डेटा की सुविधा पर नेट बंदी का असर नहीं होगा। वहीं कोचिंग सिटी कोटा में आरपीएससी की परीक्षा को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। कोटा में चौंसठ परीक्षा केंद्रों पर इक्कीस हजार से ज्यादा अभ्यर्थियों की परीक्षा में शामिल हो रही है। कोटा में किस तरह के परीक्षा केंद्रों पर इंतजाम किए गए हैं, हमारे संवाददाता शाकिर अली ने जायजा लिया। आइए दिखाते हैं ये खास रिपोर्ट।
आरपीएससी की परीक्षा को लेकर जो है जिस तरह से निर्देश जारी किए गए थे उसी के अनुसार जो है आप देख सकते हैं किस तरह से चेकिंग हो रही है और उसके बाद ही जो है परीक्षार्थियों को प्रवेश दिया जा रहा है। सर्दी का मौसम है और कड़ाके की सर्दी के बीच परीक्षार्थी पूरे उत्साह के साथ परीक्षा केंद्रों पर पहुंच रहे हैं। ये कोटा की अगर हम बात करें तो चौसठ परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं और उस पर इक्कीस हजार से ज्यादा परीक्षार्थी परीक्षा दे रहे हैं। जो गेट है, मुख्य गेट, वहां पर परीक्षार्थियों की पूरी चेकिंग की जा रही है, जूते उनके खुलवाए जा रहे हैं और तमाम जो चीजें हैं उसको पहले तसल्ली करने के बाद, पुष्टि करने के बाद ही परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया जा रहा है। जिस तरह से निर्देश जारी किए गए थे कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस और तमाम जो निर्देश दिए गए हैं उन निर्देशों की पालना सख्ती से हो। उसके अलावा नोडल अधिकारी नियुक्त किए गए हैं जो परीक्षा केंद्रों पर मौजूद हैं और साथ में कंट्रोल रूम स्थापित किया गया है। जिला प्रशासन की ओर से बाहर से आने वाले विद्यार्थियों के लिए ठहरने की व्यवस्था भी की गई है। नई सरकार का पहला ये एग्जाम है और इस एग्जाम में क्योंकि जिस तरह से पेपर लीक के मामले लगातार पिछली सरकार में सामने आए थे, तो पहली बार जो है नई सरकार में ये पहला बड़ा एग्जाम है और जिसमें कोई भी किसी भी तरह की कोताही ना रहे, इसको लेकर के जिला प्रशासन पूरी तरह से जुटा हुआ है ताकि तमाम चीजें जो है वो सुनिश्चित की जा सके। मैं बात भी करने की कोशिश करता हूँ। जी, आपकी यहाँ ड्यूटी है क्या, किस तरह से, किस तरह से प्रवेश दिया जा रहा है, क्या चेकिंग?
ऑफिसर ऑफिसर हूँ सर मैं यहाँ। बिल्कुल चेकिंग की जा रही है सर, कंप्लीट। प्रशासन के पूरे निर्देशों की पालना की जा रही है। जो भी निर्देश हमें प्राप्त हुए हैं, एक घंटा पहले भी एंट्री बंद हो जाएगी। सभी तरीके से मेटल की सारी वस्तुएं बंद हैं। जिस तरीके से केवल जो गर्म जर्सी है वो जर्सी केवल अलाई, अलाउ की गई है, बाकी सब चीजें बंद हैं। मेटल की सारी चीजें बंद हैं। जूते मोजे खुलवा के चेक किए जा रहे हैं। प्रशासन ने इस बार इनको जूते मोजे पहनने की अनुमति दी है।
इस तरीके से प्रशासन के द्वारा इस बार बहुत सारी व्यवस्थाएं अपडेट की गई हैं और हमारे द्वारा सही तरीके से काम करने का पूरी तरीके से प्रयास किया जा रहा है।
इस परीक्षा केंद्र पर कितने परीक्षार्थी हैं?
चार सौ अस्सी है सर, चार सौ अस्सी सेंट, चार सौ अस्सी कैंडिडेट हैं।
तो ये जो परीक्षा केंद्र है इस पर 480 परीक्षार्थी हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से जो चेकिंग की जा रही है, गहनता से चेकिंग की जा रही है और पुलिस की जो टीम है वो भी यहाँ पर मौजूद है। तो तमाम जो चौसठ परीक्षा केंद्र हैं वहां पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। नई सरकार में पहली ये बड़ी परीक्षा आयोजित हो रही है और पहली बार नेटबंदी भी की गई है। 11 बजे से 2 बजे तक नेटबंदी रहेगी। इस दौरान <clears throat> परीक्षा आयोजित होगी और ये कोटा का बल्लभबाड़ी का परीक्षा केंद्र है और लगातार परीक्षार्थी यहाँ पहुंच रहे हैं। 11 बजे तक परीक्षार्थियों को एंट्री दी जाएगी और उसके बाद प्रवेश बंद कर दिया जाएगा। जिस तरह से तैयारियां की गई थी जिला प्रशासन की ओर से, वो तैयारियां परीक्षा केंद्रों पर मुकम्मल नजर आ रही है और जो परीक्षार्थी हैं वो भी पूरे उत्साह के साथ परीक्षा केंद्रों पर पहुंच रहे हैं। कोटा से सहयोगी हेमंत जोशी के साथ शाकिर अली, एनडीटीवी।
तो कोटा में ये परीक्षा जो है आरपीएससी की, उसे लेकर नकल पर नकेल कसने के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। शाकिर अली ने हमें खास इंतजामात की वो रिपोर्ट दिखाई। राजस्थान में आरपीएससी की परीक्षा और इससे पहले खास चीज ये कि सुबह की 11 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे तक इंटरनेट सेवाएं बाधित, क्योंकि 12 बजे से ये परीक्षा शुरू होगी। 12 से 2 का समय है, 11 बजे क्योंकि एक घंटे पहले परीक्षार्थियों को सेंटर में पहुंचना होगा। परीक्षा केंद्र के एक कक्ष में 24 अभ्यर्थी ही बैठेंगे। ये कुछ खास चीजें यहाँ पर। तो आरपीएससी की परीक्षा और उससे पहले जो दिशा निर्देश वो काफी कड़े, और कोटा में आज इंटरनेट बंद रहेगा। और खबर पर आपको ज्यादा अपडेट देने की, अजमेर में कड़ी सुरक्षा के बीच सेंटर्स जो है परीक्षा के, उन पर प्रश्न पत्र पहुंचाए गए हैं। ये इस वक्त की खबर और अपडेट हम आपको बता दें और तस्वीरें आप देख सकते हैं अजमेर से, जहां पर कड़ी सुरक्षा के बीच ये प्रश्न पत्र पहुंचाए गए हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको NDTV Rajasthan पर दिखा रहे हैं। ये परीक्षा केंद्र जहां पर परीक्षा अजमेर में और कड़ी सुरक्षा के बीच प्रश्न पत्र जो है वो पहुंचाए गए हैं सेंटर पर, जहां पर परीक्षा होनी है।
तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से प्रश्न पत्र जो है वो पहुंचाए गए हैं। ये हम आपको दिखा रहे हैं एनडीटीवी पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें, किस तरह से आप देख सकते हैं कि बॉक्स जो है वो परीक्षा के प्रश्न पत्रों के और उन्हें कड़ी सुरक्षा के बीच सेंटर पर पहुंचाया गया है। तो ये लगातार तस्वीरें और अपडेट्स हम आपको इस परीक्षा के प्रश्न पत्रों और बाकी जो जिस तरह के दिशा निर्देश जारी किए गए हैं उनसे जुड़ी हुई दे रहे हैं।